Hi guys, welcome back to my channel. So this is the part two of Sunday market haul. As promised, मैं आपके लिए ये पार्ट टू बना रही हूँ। जिन लोगों ने पार्ट वन नहीं देखा है वो जाके मेरे चैनल को चेकआउट करें, उसमें ऑलरेडी अपलोडेड है। स्टिल मैं आपको एक ओवर रिव्यू दे देती हूँ कि पार्ट वन में क्या है। सो, जो संडे मार्केट है वो Dehradun में लगता है, उसका एड्रेस आपको पार्ट वन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यहाँ पे बेसिकली आपको फिफ्टी टेन टेन रुपीज़ से, नॉट फिफ्टी, टेन रुपीज़ से लेके फिफ्टीन हंड्रेड तक सारा आइटम मिल जाएगा। यहाँ पे आपको home decor, क्लोथ्स और फुटवेयर से लेके सब मिल जाएगा। जो home decor मैंने वहाँ से लिया था वो ऑलरेडी मैंने आपको पार्ट वन में दिखा दिया है। उसमें से एक ये है और एक पीछे जो रखा है वो भी है। बाकी और आइटम्स के लिए आप पार्ट वन देखें। और जो पार्ट टू है इसमें जो सारे कपड़े मैंने वहाँ से लिए हैं उनको मैं आपको ट्राई करके दिखाऊंगी और साथ ही मैं आपको ये दिखाऊंगी कि आप उनको कैसे स्टाइल कर सकते हैं, कैसे पहन सकते हैं। So without wasting any further time, let's go. तो जो मैंने वहाँ से कपड़े लिए हैं उनमें से पहला है ये शिमरी टॉप। ये बहुत प्यारा है, ये बहुत शिमरी है। इसको मैंने black trouser, black heel, black goggles and black दुपट्टे के साथ पेयर किया है। ये टॉप बहुत ज़्यादा बॉडी हगिंग है और ये मेरे फ्रेम को बहुत अच्छे से फिट हो रहा था। इसमें मुझे के थ्री जी की पू वाइब्स आ रही थी। सेकेंड लुक के लिए मैंने इसको अंदर टक इन किया है और दुपट्टे को पीछे टक इन करके मैंने इससे एक इंडो वेस्टर्न लुक क्रिएट किया है। इस लुक को मैंने बहुत न्यूड रखा है, कोई ज्वेलरी ऐड नहीं की है क्योंकि ये ऐसे में ही बहुत सटल लग रहा था। आप इसे अंदर टक इन करके एज अ ब्लाउज भी यूज कर सकते हैं। ये एज अ ब्लाउज भी बहुत सुंदर लगेगा ब्लैक सैटन साड़ी के साथ। सो, जो दूसरा है वो है ये ब्लू कलर का हॉल्टर नेक टॉप। सो इसका जो हॉल्टर नेक है इसमें ये सैटन डिटेलिंग है। इसके फर्स्ट लुक के लिए मैंने nude and golden heels and green trouser के साथ पेयर किया है। ये थोड़ा फॉर्मल सा लुक दे रहा है। इसके वेस्ट पे क्रॉसेट डिटेलिंग है और ये बैक से बैकलेस है जो कि कुछ ऐसा लग रहा है। ये टॉप भी मेरे कर्व्स पे बहुत अच्छे से फिट हो रहा है। इसमें मैंने ब्रा के रिप्लेसमेंट में बूब टेप का यूज किया है। सेकेंड लुक के लिए मैंने इसे व्हाइट ऑर्गेन्जा साड़ी के साथ पेयर किया है जो कि कुछ ऐसा सा लग रहा है। साड़ी के साथ भी ये बहुत अच्छा ऑप्शन है पेयर करने के लिए। इसमें मैंने यहाँ पे ये क्रिस्टल इयररिंग्स पहने हैं जो कि इसको बहुत शीक लुक दे रहे हैं और टोटल जो कंप्लीट लुक है वो कुछ ऐसा सा लग रहा है। सो, जो नेक्स्ट है वो है ये ड्रेस। ये कट स्लीव ड्रेस है जिसमें स्ट्रैप्स हैं और ये बहुत सुंदर ब्राउन कलर में है। इसमें ये लेदर पैचेस की डिटेलिंग हो रही है जिसमें ये फ्लोरल और लीफी पैटर्न है और ये नेटेड है। इसके अंदर से ये पूरा एक satin, I would say satin का एक फैब्रिक है जिसकी वजह से ये बहुत शिमरी सी लग रही है।
ये ड्रेस मुझे मिडी लेंथ आ रही है, इसको मैंने फ्लैट के साथ पेयर किया है। नीचे जो लीफी कटआउट्स हैं उनकी वजह से ये और सुंदर लग रही है। ये मुझे फुल टू गोवा वाइब दे रही है और इसको मैंने एक नेक पीस के साथ पेयर किया है। ये मैंने नेपाल से लिया था और ये इसके साथ बहुत अच्छा सा लग रहा है।
जो नेक्स्ट आइटम है वो है ये डेनिम। सो ये एक retro style wide leg denim है।
जिसमें ये टॉन डिटेलिंग्स है जो कि बहुत अच्छी लग रही है और वो कलर डिफरेंस की वजह से वो और हाईलाइट हो रहा है। बेसिकली ये एक low waist boot cut denim है जिसको मैंने बूट्स के साथ पेयर किया है, जो कुछ ऐसा सा लग रहा है। इन बूट्स को मैच करने के लिए मैंने इनके साथ ब्लैक गॉगल्स भी पेयर किए हैं और इनके साथ मैंने ये एक स्ट्रैपी टॉप पहना है जो कि मस्टर्ड येलो कलर में है और ये फुल टू मुझे नाइन्टीज वाइब देना है जो कि बहुत अच्छा लग रहा है।
जो एक और आइटम मैंने संडे मार्केट से लिया था वो है ये body suit, maroon body suit.
इसको मैंने ग्रीन स्लाइडर्स और ग्रीन कार्गो पैंट्स के साथ पेयर किया है। इस बॉडी सूट में ये जिप डिटेलिंग थी और इसमें मेंशन था कि ये स्मॉल टू मीडियम फिट हो जाएगा। I am in size small तो मुझे ये बहुत अच्छे से फिट हो रहा था। मुझे साइड में इसमें ऐसा कटआउट चाहिए था तो उसके लिए मुझे एक आइडिया आया। इसको मैं इस लेस से टाई अप कर रही हूँ, नीचे से लेस ले जाके ब्रा के अंदर डाल के और ऊपर से निकाल के मैंने इसे टाई कर दिया था। अगर आपको ऐसा साइड कट चाहिए तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। आप ट्रांसपेरेंट स्ट्रैप भी यूज़ कर सकते हैं और रिबन भी यूज़ कर सकते हैं। फिर जो लेफ्ट ओवर था ये रस्सी, इसको मैंने अंदर की तरफ टक इन कर दिया और फिर ये कुछ ऐसा सा लग रहा था पूरा लुक साइड से, दोनों साइड से मैंने इसे ऐसे कर दिया था। तो साइड कटआउट देने के लिए एक बहुत अच्छा हैक है, बहुत अच्छा आइडिया है और अगर आपको एम्प अप करना है अपने बॉडी सूट्स को तो आप ऐसे उसको एम्प कर सकते हैं।
और मैं आपको दो क्यूट लिटिल सीक्रेट्स भी बताती हूँ कि जो मैंने ये टॉप पहना है ये सिर्फ ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का है और इसमें बहुत अच्छी स्पेगेटी डिटेलिंग है और इसमें अंदर ब्रा सपोर्टिंग के लिए एक एडिशनल इलास्टिक बैंड भी है, तो ये बहुत सुंदर है। और सेकंड सीक्रेट कि जो ये मैंने कान में पहने हुए हैं ये इयररिंग्स नहीं हैं, ये क्लिप्स हैं, एज यू कैन सी। ये ऐसे, ये छोटी सी क्लिप्स हैं, ये जस्ट एस्थेटिक से मैच हो रहे थे, ये इस ड्रेस से मैच हो रहे थे और ये सुंदर भी लग रहे हैं ऐसे क्लिप करके और इनसे ज़्यादा कुछ ऐसे दर्द भी नहीं हो रहा है, ठीक लग रहा है। तो ये बहुत अच्छे लग रहे थे तो मैंने ये पहन लिए। Thanks for watching guys. I hope you like the video and if you like it, please like, comment and subscribe to my channel. Till then, pranam.